अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो आज का जो वीडियो बनाने का टॉपिक है वो इन बड़ी बतख या गीज़ या बड़ी गर्दन वाली बतख के अंडों के ऊपर और उनके नेस्टिंग के ऊपर है। और तो जैसे कि आप आगे देख रहे हैं, ये कुछ बड़ी बतख है, जो बीच वाली है वो फीमेल है और ये ande देने के लिए जगह तलाश कर रही है। और ये वही बतख है जो पिछले वीडियो में मैंने दिखाई हुई है। और इसके जो साथ वाले हैं ये दोनों इसके बच्चे हैं जो बड़े हो गए हैं। और इसने पहले भी ande दिए हैं, तीन से चार ande इसने दे दिए हैं, लेकिन हमने वो उठाकर रख दिए हैं क्योंकि वो ande अब बाहर दे रही है। कुछ जगह का इशू होने की वजह से इसका केज हमने तो इसके जगह से हिला दिया है, इसलिए ये यहाँ बाहर ande दे रही है। अब इसे यहाँ बैठने के लिए कुछ नरम जगह नहीं है, तो हम यहाँ पे कुछ नरम घास या कुछ रख देंगे जिससे यहाँ पर आराम से बैठ जाए। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे कुछ ये पत्तियों वाला घास रख दिया है ताकि ये इस पे आराम से बैठ के ande दे दे। और एक अंडा भी रख देंगे जो इसने परसों के दिन दिया था, तो ये अंडा यहाँ पे रख देते हैं ताकि ये यहाँ पे अंडा दे दे। ये जो दो पीछे वाले ये बड़े बच्चे हैं, ये साढ़े चार माह के हो गए और ये मेल है जो अभी भी उतना ही एग्रेसिव है। साल के बारह महीने ये एग्रेसिव ही रहता है। और ये देखिए, ये वापस यहाँ पे आराम से बैठ गई है अंडा देने के लिए। और कुछ लोग मुझे पूछ रहे थे कि ये कब अंडा देती है, किस सीज़न में देती है। तो ये उमूमन ठंड के दिनों में अंडा देना शुरू कर देती है और गर्मी के दिनों तक ande देती है। कुछ कुछ गर्मी के दिनों में भी ande दे देती है, पर मेजोरिटी ठंड के दिनों में ande देना शुरू कर देती है। ये यहाँ पे कुछ रैबिट भी है और इनके बच्चे हैं। जो बाकी के बच्चे थे वो हमने सेल कर दिए हैं। अभी ये दो बच्चे ही रहे हैं, ये दोनों फीमेल ही है। और ये मेल तो यही मेरे पीछे ही रुका हुआ है। और कुछ लोग इस बारे में भी पूछ रहे थे कि आ, ये सेल के लिए है या नहीं। तो अभी तो ये सेल के लिए नहीं है। जो पीछे वाले जनवरी में जो बच्चे निकले थे सात, वो तो सेल हो गए। और जो अब निकले जो ये दो है वो भी एक पेयर है, वो भी सेल हो चुकी है। और सेल का कुछ मसला नहीं है, लेकिन अगर आपको चाहिए तो आपको जगह पे आकर, मतलब यहाँ बारामती में आकर आपको ले जाना होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई ट्रांसपोर्ट सिस्टम है मेरे पास अवेलेबल नहीं है। अगर अगली बार मुझे आ, ये गीज़ बेचने हो तो इंशाल्लाह मैं उनका वीडियो बना के चैनल पे अपलोड कर दूँगा। तो आप मुझे कमेंट में या फिर कांटेक्ट कर सकते हो।
तो अभी तो ये अंडा देने के लिए बैठ गई है और ये ऐसे ही थोड़ा और कंफर्टेबल होने की कोशिश कर रही है। ये यहीं पे रुका हुआ है उसकी फ़ीमेल के लिए गाइड करने के लिए। ये काटता भी बहुत ज़ोर से है, पर इतना ज़ोर से नहीं काटता कि खून निकल जाए। ये तो यहाँ बैठ गई। इसने इस साल में तकरीबन दो बार ब्रीडिंग की है, पहली बार जनवरी में और बाद में बरसात के <clears throat> last last week में और ठंड के शुरुआत में। तो <clears throat> ये जो बच्चे हैं ये अब साढ़े चार माह के हो गए हैं। ये साथ में ही घूमते हैं सब, कोई किसी को नहीं मारता। अब ये बच्चे इतने बड़े हो गए हैं, जो ये आगे वाले दिख रहे हैं, ये अब इतने बड़े हो गए हैं, फिर भी ये अभी उनके जैसे कि ये बच्चे अभी भी छोटे ही हैं, ऐसे ही उनका ख्याल रखती है। और ये बच्चे भी एकदम इनके साथ मिलजुल के ले लेते हैं। तो अब ये अंडा दे देगी कुछ देर में। तो ये अंडा दे रही है। ande अच्छे होते हैं इनके साइज़ में, बड़े होते हैं। मुर्गी के अंडों के साइज़ में तो बहुत ही बड़े होते हैं। हम यहाँ से ande इसलिए उठा के रख देते हैं क्योंकि यहाँ पे आ, इसके अंडों को ख़तरा है। जब ये खुड़ुक हो जाएगी तब हम वापस रख देंगे यहाँ पे। तो इसने अंडा दे दिया है और ये भी अंडों को अपने इससे ढक के रख देगी और चली जाएगी। और जब इसके खुड़ुक होने का वक्त होगा तब आकर बैठ जाएंगी। उमूमन अट्ठाईस दिनों में बच्चे निकाल देती है। अब इसने पिछले बार सात या आठ ande दिए थे, अब पता नहीं इस बार ये कितने ande देगी। जितने भी देंगी बहरहाल हम उसे बिठा देंगे उन अंडों पे। तो ये वापस अब अंडों को ढक रही है, ले रही है अपने पास। तो इसने अंडों को ढक दिया है और ये यहाँ से उड़ गई है। आप देख सकते हैं बच्चे कितने अच्छे इसके साइज़ में हो गए हैं, बड़े बड़े। ये इसका मेल अंधा हो गया था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अब ये ठीक है। तो अब हम ande देखते हैं। देखिए इसने किस तरह से ढक कर रखे हैं। तो हम अब इन्हें घर में ले जाकर रख देते हैं ताकि ये सुरक्षित रहे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। ये देखिए, ये तीन और ये दो, ये पाँच। इंशाल्लाह और भी आगे ande देगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।